हेलो दोस्तों, नमस्ते भाई। आपको पता है हमारे देश की POPULATION लगातार बढ़ती जा रही है, लेकिन संसाधन सीमित है, तो ये हमारे लिए एक समस्या का कारण बना हुआ है। POPULATION एक लिमिटेड मात्रा में बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन POPULATION सीमित संसाधन होते हुए लगातार बढ़ती जाए तो एक दुख का कारण है, क्योंकि ज़मीन सीमित है, इंफ्रास्ट्रक्चर सीमित है, ज़मीन से उत्पन्न होने वाला खाना सीमित है। चलो ये ज्ञान की बातें हो गई। POPULATION का सवाल भी हमको बहुत परेशान करता है। एक POPULATION का क्वेश्चन है जो सभी गवर्नमेंट एग्जाम में आता है। अब फर्क ये है कि टीसीएस के आने से पहले डाटा बहुत ईजी होता था, वेरी लिटिल कैलकुलेटिव है ना, ऐसे ही हो जाता था। अब सवाल आज भी वही पूछा जा रहा है, क्योंकि सवाल में कुछ क्रिएटिविटी करी नहीं जा सकती, बट डाटा को बड़ा करके उसकी कैलकुलेशन को कॉम्प्लेक्स कर दिया गया। लेकिन अच्छी बात है कि पेपर जो है वो ऑब्जेक्टिव है, ऑप्शन होते हैं, तो हम ऑप्शन से, हिट एंड ट्रायल से, अप्रोक्सीमेट से, यूनिट डिजिट से, ये हम इस तरीके से सवालों को कर सकते हैं। तो प्रीवियस ईयर के मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा हर एक वैरायटी के जो POPULATION के पूछे गए हैं। इसमें केवल मैं POPULATION के इंक्रीज डिक्रीज वाले सवाल करवाऊंगा, ओनली कैलकुलेटिव लॉजिकल क्वेश्चन ये नहीं है। ठीक है दोस्त, तो मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप इन सवालों को टैकल कर सकते हैं। सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, अलग अलग एग्जाम के मैंने कंपाइल किए हैं। एक बात आपको जाननी है कि अगर आप किसी भी संख्या को, कुछ भी हो सकती है, एग्जाम्पल के लिए POPULATION x percent और वाई परसेंट से सक्सेसिव चेंज करेंगे, सक्सेसिव इंक्रीज करेंगे। अगर आप इंक्रीज कर रहे हैं पॉजिटिव, डिक्रीज कर रहे हैं तो निगेटिव, तो उसका जो नेट Percentage चेंज होगा वो x plus y plus x y upon 100%। जैसे एग्जाम्पल के लिए आपने किसी शहर की POPULATION को पहले साल 7% बढ़ाया और दूसरे साल वो 3% डिक्रीज हो गई, ठीक है भाई, तो उस POPULATION में 2 साल में नेट चेंज कितना है, 7 और माइनस 3 का सक्सेसिव, 7 माइनस 3 माइनस 7 गुणा 3 बटे 100, 21 बटे 100 यानी कि 0.21। तो ये मेरे दोस्तों 4 में से 0.21 आप माइनस कर देंगे तो 3 पॉइंट कितना आ जाएगा आपका 79%। क्लियर है? आप बोलोगे जी बिल्कुल सही बात, अच्छी तरीके से समझ में आ गई है। ठीक, अब इस पे सवाल देखते हैं। बिल्कुल 10-12 सवाल है, यही आएगा। देखो, एक दशक, एक डिकेड मतलब 10 साल हो गया। एक टाउन की POPULATION 1,75,000 से बढ़कर 2,62,500 रुपए 500 हो गई, सॉरी। तो आपसे पूछा कि एवरेज एनुअल Percentage इंक्रीज क्या है, POPULATION हर साल औसत कितनी वार्षिक प्रतिशत दर से बढ़ रही है। अब देखिएगा इस सवाल के जो ऑप्शन है काफी दूर दूर हैं। आप कहोगे सर ये तो काफी नजदीक है, ये नजदीक है, लेकिन जब 10 साल का बात आती है ना तो ये काफी दूर दूर हो जाते हैं। और POPULATION 1,75,000 से 2,62,500 हो गई, तो बताओ कितना हुई है लगभग। देखिए आप एग्जैक्ट तो आप सॉल्व ही कर सकते हैं कि कितना Percentage बढ़ा 10 साल में, उसको 10 से डिवाइड करना है। लेकिन देखो दुगना तो नहीं हुआ, 17 दूनी है भी 340 होता है, ये 1.5 गुना, अगर मैं 17 का 1.5 गुना करूंगा 25.5, और ये 262 है, यानी कि अप्रोक्स 1.5 गुना हुआ है मेरे प्यारे भाई ये, यानी कि लगभग 50% इंक्रीज हुआ है 10 साल में। तो POPULATION जो आपकी बढ़ी है ऑन एन एवरेज वो 5% बढ़ी है। तो आपको ऐसे देखना है, आप इसको मत देखो कि ये है मेरे दोस्त, अब ऐसे देखा करो कि ये सवाल तो केवल इतना सा है, ऐसे देखा करो, ये सवाल तो केवल 17 और ये मेरे दोस्तों आपका इतना है। तो जब आप ऐसे चीजों को देखना शुरू करोगे तब आपका वो पता चलेगा। ठीक है जी, बताइएगा। महामारी के कारण एक शहर की जनसंख्या 2% पर एनम की दर से घट रही है। यदि शहर की अभी जनसंख्या 45,000 है तो 2 साल बाद जनसंख्या क्या होगी? अगर अभी 45,000 है बच्चों, 45,000 में छुपा होता है 9, तो 2 साल बाद जनसंख्या भी 9 का मल्टीपल होनी चाहिए। This is not multiple of 9, 5 4 9 4 2 6 1 7, not multiple of 9, 5 4 9 8 1 9 1 6, ये भी not multiple of 9, 4 3 7 2 9 8 1 9, ये 9 का मल्टीपल है। डी ऑप्शन आ गया उत्तर। सॉल्व करना चाहते हैं कि जैसे POPULATION 45,000 है मेरे पैर, 45,000 अभी, हर साल 2% घट जाती है। अगर कोई चीज 2% घट रही है, 100 से 2% घट रही है तो 98% रह रही है, है ना। किसी संख्या को अगर आप 2% घटाओगे तो आप खुद का 98% रह जाएगी। 98% मतलब 0.98, तो 0.98 इंटू 0.98 ये POPULATION होगी आफ्टर 2 इयर्स, ये आ जाएगा जी। इसको सॉल्व करेंगे तब आपका उत्तर बनेगा। ठीक है जी, ये बताओ, 2 साल पहले एक शहर की जनसंख्या 15,62,500 थी। पहली साल जनसंख्या 4% बढ़ी, दूसरी साल जनसंख्या 4% कम हुई। तो आपसे पूछा करंट POPULATION बताइए, करंट POPULATION. ठीक, अगर पहली साल जनसंख्या 4% बढ़ती है, दूसरी साल 4% घटती है, तो x और माइनस x का सक्सेसिव निकालो। x और माइनस x का सक्सेसिव होता है x square by 100% decrease. Plus 4 और माइनस 4 का सक्सेसिव आएगा दोस्तों आपका 4 का स्क्वायर 16/100, ये डिक्रीज होगी POPULATION, यानी कि POPULATION डिक्रीज होगी 15,62,500 से, तो ये उत्तर नहीं हो सकता आपका। ठीक है ना। ये है कितना भाई, 16% होता है मेरे दोस्तों आपका 4/25, 4 से 125 बार चला जाएगा तो 25 25 हम 625, तो 1/625 आपकी POPULATION डिक्रीज हो जाएगी। मैंने इसमें क्यों कन्वर्ट करा, क्योंकि ये खुद नंबर जो है आपके सामने 25 के मल्टीपल में है, तो 1/625 अभी मेरे दोस्तों डिक्रीज करना है आपको, तो इसका 625 क्या है मेरे प्यारे भाई, ये जो नंबर है तो इसका 1/625 करेंगे तो ये तो 25 गुणा 25 गुणा 25 ही है, तो मेरे दोस्तों यानी कि कितना आ जाएगा, 25 बचेगा 2500, तो POPULATION 2500 आपकी डिक्रीज हो जाएगी, जो कि 15640 आएंगी। ए ऑप्शन करेक्ट है। बात समझ में आई, क्लियर है? तो this number is 25 का क्यूब। तो आप ना नंबर्स को थोड़ा सा ध्यान से देखा करो, नंबर्स की नॉलेज होगी तभी आप कर पाएंगे। 1/625 आप डिक्रीज कर देंगे तो बचेगा कितना, 25 बचेगा, 2 0 है।
अगला देखेंगे, एक शहर की करंट POPULATION 17,500, कोई दिक्कत नहीं। पहले साल POPULATION 12% कम होती है, दूसरे साल 8% बढ़ती है। तो आपसे पूछा 2 साल बाद POPULATION क्या होगी, ठीक है ना। अब ऑप्शन काफी दूर दूर है तो मैं इसकी अप्रोक्स कैलकुलेशन करूंगा और ऐसे ही ऑप्शन सेट किए जाते हैं। तो -12 और +8 का सक्सेसिव क्या होगा, -4 और 12 अट्ठे 96, यानी कि मेरे दोस्तों माइनस का 0.96। तो साइन ओवरऑल नेगेटिव आ रहा तो POPULATION घट जाएगी भाई। 2 साल बाद POPULATION 17,500 से घट जानी चाहिए और तर नहीं हो सकता। अब ये कितना आई, अप्रोक्स 5% आया, 5% POPULATION अप्रोक्स 5% लेस हो जानी चाहिए। 17,500 का 5% कितना आएगा मेरे दोस्तों, अभी 800, 850 के आसपास, 900 के आसपास आ जाएगा। अगर इसमें से 900 भी घटा लिया जाए तो 15,000 तो नहीं पहुंचेंगे आप, 16,000 के आसपास रहेंगे। ए ऑप्शन उत्तर होगा। बताइए क्लियर है बात, समझे? इस तरीके से आपको देखना है। एक कस्बे की जो POPULATION है वो है दोस्त कितनी, 80,000। पहले साल जो POPULATION 8% घटती है, दूसरे साल 5% बढ़ती है। सेकेंड ईयर के एंड में POPULATION बताइएगा। तो पहले साल 8% कमी हुई, दूसरे साल यहाँ पे 5% बढ़ी, तो 2 साल में चेंज कितना है, -8 और 5 का सक्सेसिव, तो माइनस का 3 मेरे दोस्तों, और ये हो जाएगा जी आपका -0.4, यानी कि ये आपकी 3.4% डिक्रीज हो जाएगी POPULATION. POPULATION 80,000 से घट जाएगी 3.4%। तो घटने के बाद ये तो आएगा नहीं, और 3.4% डिक्रीज घट करोगे तो ये यूनिट डिजिट मेरे दोस्तों 5 तो आएगा नहीं भाई। 80,000 का 3.4% क्या आएगा, यूनिट डिजिट आएगा जो भैया 2, और 80,000 में से कोई 2 यूनिट डिजिट की संख्या घटाओगे तो एंड में 8 आना चाहिए। This should be answer. समझ में आया ना बेटे? 3.4% आपकी POPULATION डिक्रीज हो जाएगी तो POPULATION बचेगी कितनी, इतनी आप डिक्रीज कर दोगे तो आप कहोगे सर 96.6% बचेगी POPULATION इनिशियल का, ठीक है ना। तो 8 6 48, 8 should be the unit digit, समझे? अगला सवाल देखेंगे। सवाल है मेरे दोस्तों, एक शहर की जो POPULATION साल 2014 में ये है 8 लाख, ठीक, 80 है भैया ये। यदि 2015 में मेरे दोस्तों क्या होता है, 80 लाख थी, 8% की वृद्धि होती है, फिर 2016 में 35% की कमी होती है, और फिर 2017 में 65% की वृद्धि होती है, ठीक है ना। 3-3 साल दिया है। साल 2017 के एंड में शहर की POPULATION क्या होगी, ये आपसे पूछा गया है बच्चों, जवाब दो जल्दी से करेंगे फटाफट। चलिए अब देखिए इस सवाल के ऑप्शन काफी दूर दूर है, आप इसको यूनिट डेट से भी अप्रोक्स भी कर सकते हैं। और यहां पे मेरे दोस्त यूनिट डिजिट सबका अलग अलग, इसका 4 7 5 8, तो आप इसको इकाई के अंक से भी कर सकते हैं जैसे आपको पसंद आए। आप यहाँ पे फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, रेशियो भी कर सकते हैं। सुनिए, 2015 में जैसे 8% की वृद्धि हुई, 8% की वृद्धि का मतलब होता है भाई 4% होता है 1/25, 8% 2/25, यानी कि POPULATION 25 थी तो 25 से बढ़ के होगी 27। आप बोलोगे जी बिल्कुल सही। फिर 35% कम हुई, 35% का फ्रैक्शन हुआ 7/20, यानी कि POPULATION 20 थी, 20 से घट के 13 हो गई। फिर 2017 में 65% वृद्धि हुई, 65% क्या होता है भाई 13/20, 5% 1/20, 65% 13/20, तो POPULATION 20 से बढ़ के जी 33 हो जाएगी। यानी कि इनिशियल POPULATION थी ये, है ना, ये 500 और ये आपका 20, ये 10,000, इनिशियल 10,000 थी मेरे प्यारे भाई, तो अब हो गई जी आपकी ये 27 × 13 × 33। अब देखो 10,000 की वैल्यू सवाल में आपको ये दे रखी है, क्लियर है दोस्तों कितने गुना है, तो आप कहोगे सर 800 गुना है, तो इसका भी 800 गुना करना होगा। अब 800 गुना करोगे, केवल इकाई का अंक देख लो, है ना, 7 3 21 1, 1 3 3, 3 8 24 4, तो 4 आएगा मेरे दोस्तों, और एंड में 2 जीरो जरूर आएंगे, तो ये ए ऑप्शन इस सवाल का आंसर है। ठीक है, मैं आपको अलग अलग तरीके डायमेंशन बता रहा हूं सोचने की। ठीक है जी, बात समझे आप सभी लोग, क्लियर है। आप ऐसे भी देख सकते हैं कि ये तो है ही भाई आपकी 4 और ये 2 6। ठीक है दोस्त, 8% की वृद्धि होती है तो ये 1.08 टाइम्स हो जाएगा, बहुत सही। फिर 35% की कमी होती है, अगर 35% कम करोगे तो 65% रह जाएगा, फिर 65% की वृद्धि करोगे तो 1.65 हो जाएगा। ठीक है ना। अब यहाँ पे 2 4 और ये 2 6, तो ये मेरे दोस्तों यहाँ पे आपकी कट जाएंगे। क्लियर है, बात समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी सर। इसको कैलकुलेट करेंगे तब आपका आंसर आएगा, लेकिन उससे कैलकुलेशन बढ़ जाती है। यहां भी आप यूनिट डिजिट मैच कर सकते हो, तो यहां से 5 और यहां से 5 आपको निकालना होगा, जिससे कि जीरो सेपरेट हो जाए, फिर यूनिट डिजिट मैच होगा। ठीक, ये बताओ, एक शहर की जनसंख्या 5% वार्षिक दर से बढ़ रही है, शहर की करंट POPULATION 93,051 है, तो 2 साल पहले इस शहर की जनसंख्या क्या थी? इस बार यहां पे पहले पूछा है, बात समझे। शहर की POPULATION हर साल 5% क्या है, ये बढ़ रही है, तो 5% का मतलब 1/20, तो यानी कि एक साल में मेरे दोस्तों POPULATION 20 से 21 हो रही है, तो 2 साल में कितना होगा भाई स्क्वायर, 2 साल में कितना होगा भाई स्क्वायर, यानी कि 20 का स्क्वायर 400 और 21 का स्क्वायर 441। अगर अभी मेरे दोस्तों 400 तो 2 साल बाद 441 रही होगी, यही है ना। 441 के लिए सवाल में आपको दी है और 400 की वैल्यू आपसे पूछी है। ठीक है भाई, एक एक कम एक 4, यूनिट डिजिट 4 आएगा मेरे दोस्तों।
और देखो यहाँ पे ना दो जीरो है तो एंड में ना दो जीरो आनी चाहिए, लेकिन आप दो ऑप्शन में फंस गए ए और डी में। 400 का मल्टीपल, 400 के मल्टीपल तो यहाँ पे दोनों ही हैं, तो सॉल्व ही करना पड़ेगा मेरे दोस्तों। 441 दूनी 882, बचे कितना आपका 18 30 48, 485 बचा। अब ये जाएगा फिर आपका 441 दूनी 882, और मेरे दोस्तों हाँ एक बार जाएगा दोस्त, कितना बचा फिर आपका 44, ये फिर एक बार चला गया, 211 गुना है तो 4 का 211 गुना करेंगे तो ये 844, यानी कि 84400 इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। ठीक है ना, 441 का पहाड़ा तो याद होगा ही आपको, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है भाई। एक गांव की जनसंख्या हर साल 6.25% की स्पीड से बढ़ती है। गांव की करंट POPULATION 4046 है, तो 2 साल पहले POPULATION कितनी थी? अगर हर साल POPULATION 6.25% बढ़ रही है, अब देखो यहाँ तो POPULATION ही ऐसी है ना, क्या इसकी फ्रैक्शनल 1/16, 1/16 बढ़ रही है, तो 2 साल में क्या होगा मेरे प्यारे भाई, 16 का स्क्वायर 256 है भाई, एक साल में POPULATION 16 से 17 हो रही है, 2 साल में क्या होगा, बस स्क्वायर, 16 का स्क्वायर 256, 17 का स्क्वायर 289, तो ये सक्सेसिव है। तो आपको सवाल में 289 की वैल्यू दी है यहाँ पे 4046, 4046, और आपसे क्या पूछा है, 256 की वैल्यू यहां से पूछी गई है, ये सवाल है। तो आप 256 16 16 का मल्टीपल भी चेक कर सकते हैं। ठीक है भाई। अब यहां से 9 9 चौक 36, 4 गुना है तो 6 चौक 24, 4, यूनिट 4 होना चाहिए, ये आंसर है ए ऑप्शन। देखो POPULATION डेसिमल वगैरह में नहीं होती, तो यहां पे ना पूरा पूरा कटेगा ही, अप्रोक्स का चांस है ही नहीं। तो 9 चौक 36, तभी तो 4 आ सकता है, तो यहाँ पे भी 6 चौक 24 4 होना चाहिए। This should be the unit digit. आगे चलेंगे, अगला सवाल। एक शहर की जो POPULATION है पहले, दूसरे और तीसरे साल में 5, 2 और 6% की वृद्धि हुई। 3 साल के एंड में, तीसरे वर्ष के एंड में POPULATION होगी 56,763। शहर की प्रारंभिक जनसंख्या ज्ञात करिए। आपके सामने ऑप्शन है ABCD। 3 बार बढ़ाना है, 5%, 2%, 6%, ये ऑप्शन है। 3 साल बाद POPULATION 56,763 होगी, इसमें कोई जीरो नहीं है, तो ये आंसर हो ही नहीं सकते कभी भी, यही आंसर होगा। क्योंकि मैं जानता हूं अगर इसको आप 5%, 1/20, 2%, 1/50, 6%, 3/50 बढ़ाओगे तो मेरे दोस्तों ये सब डेसिमल में जाने लगेंगे। क्लियर है? नहीं आपको भरोसा हो तो आप यहां पे देख सकते हैं दोस्तों, रेशियो से भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे यूनिट रेट तो सबका अलग है ही। 5% बढ़ाओगे तो 1/20, 1/20 का मतलब 20 से हो गई 21, 2% बढ़ाओगे 1 बटे कितना मेरे दोस्तों 50, 50 से हो जाएगा मेरे दोस्तों यहाँ पे 51, 6% बढ़ाओगे जी 3/50, 6% की फ्रैक्शन वैल्यू क्या है 3/50, 50 से हो जाएगा 53, यानी कि अभी POPULATION इतनी है, अभी कितने 50,000, अब ये हो जाएगी मेरे दोस्तों 21 गुणा 51 गुणा 53, तो 1 1 3, यूनिट डिजिट 3 आ रहा है, 3 की वैल्यू 3, मतलब यही नंबर होगा अप्रोक्स। देख लो ना 2500, और ये जो आपका देखिए बिल्कुल यही अप्रोक्स, इन मैंने एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं करूंगा, इन तीनों की गुणा करके यूनिट 3 आ रहा है, यहां भी 3 है, मतलब इन तीनों की गुणा यही आ रही होगी, तभी तो आपका 50,000 ऑप्शन मैच करेगा, डी ऑप्शन। समझ में आया? चलो ये बताओ, किसी शहर की आबादी पहले साल के एंड में 5% बढ़ी है और दूसरे साल के एंड में 4% कम हुई है। यदि दूसरे वर्ष के एंड में POPULATION इतनी है तो पहले साल की शुरुआत में कितनी होगी? देखो ये सब देख के बस एग्जामिनर का पर्पस यही है कि आप डर जाएं, लेकिन आपको ऐसा कुछ करना नहीं है। पहले साल के एंड में POPULATION 5% बढ़ी, दूसरे साल के एंड में 4% कमी हुई, 2 साल बाद POPULATION दी है, शुरुआत में पूछिए तो 5 और -4 का सक्सेसिव कितना होता है? ओके, यहां 5 और -4 का सक्सेसिव आएगा 1 और ये माइनस का 0.2, 0.8%, यानी कि 2 साल में जो POPULATION आपकी 0.8% बढ़ी है, तो 0.8% बढ़ाने के बाद POPULATION ये हो जानी चाहिए, यानी कि इनिशियल POPULATION 5512 से कम रही होगी, इनिशियल POPULATION तो इससे कम ही होगी ना, 2 साल में POPULATION 0.8% बढ़ने के बाद ये आनी चाहिए, तो शुरुआत में तो इससे कम ही रही होगी। ये दोनों ऑप्शन हट गए, अब दो ऑप्शन बचे। देखिए अगर आप इसका 0.8% बढ़ाओगे, इसका 0.8% बढ़ाओगे तो आपको नहीं लगता कि यूनिट डिजिट जो है ना तो यूनिट डिजिट मैच करेगा और डेसिमल में जाएगा, 0.8% इसका निकालोगे दशमलव में, POPULATION दशमलव में तो हो नहीं सकती, तो यही आंसर बचेगा सी। ऐसे करना है आपको। किसी देश की जनसंख्या प्रत्येक दशक में हर 10 साल में 1% की दर से घट रही है। यदि साल 2030 में उस देश की अनुमानित जनसंख्या 1940598 दी गई हो तो साल 2000 में देश की जनसंख्या कितनी थी? हर 10 साल में 1% घट रही है, 2030 में इतनी थी तो सन 2000 में कितनी है? तो 30 साल का गैप आ गया, यानी कि 10 साल में 1% घट रही है तो 30 साल में 1 1 1 का सक्सेसिव घटी होगी। तो यानी कि आंसर ऐसा ऑप्शन होना चाहिए जो 1 1 1 का सक्सेसिव घटाने पर ये दे दे। अब इसको 1% घटाओगे तो दशमलव में चला जाएगा, ये भी दशमलव में चला जाएगा, एक एक को 3 बार घटाओगे, 1% 1% 1% सक्सेसिव करोगे, ये भी डेसिमल में जाएगा, यही आंसर होना चाहिए। टेंशन ही नहीं लेनी है बिल्कुल भी। 1% डिक्रीज हो जाने का मतलब 99% रह गया, 0.99, 0.99, फिर 0.99। आपको नहीं लगता कि सारे ऑप्शन को अगर आप इससे मल्टीप्लाई करोगे सब दशमलव में कूदेंगे और जनसंख्या दशमलव में होती ही नहीं है? बात समझ में आई? ये देखो एक और, एक देश की जनसंख्या हर साल हर दशक में 4% के हिसाब से बढ़ रही है, ठीक है। यदि सन 2030 में देश की अनुमानित जनसंख्या इतनी है तो सन 2000 में उस देश की जनसंख्या कितनी थी? अब ये ऑप्शन है।
POPULATION 4% की दर से बढ़ रही है। अब 4% का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है? 4% का फ्रैक्शन वैल्यू होता है 1/25। हर साल 1/25, 1/25, 1/25 बढ़ाना है, 3 दशकों तक आपको बढ़ाना है, तभी तो 2000 और 2030 के बीच में 30 साल का गैप आएगा। अब 1/25 बढ़ाओगे तो ये ऑप्शन दिक्कत करेगा, ये दिक्कत करेगा, ये दिक्कत करेगा, केवल यही नहीं करेगा कि यही एक ऐसा ऑप्शन है बटे 25 बटे 25 बटे 25 3 बार भाग दे लो, कोई दिक्कत नहीं मानेगा। डी ऑप्शन सही है यहाँ पर, कि एंड में 625 आ रहा है ना, 25 से कट जाता है, तो आपको ये ऑब्जर्व करना है। ठीक है दोस्त, अब यहां 25 से भाग लगाओ, 2 जीरो खत्म होती, फिर दोबारा कैसे भाग लगाओगे? यहां कैसे भाग लगाओगे? एक बार 25 2 जीरो खत्म होती, लेकिन यहां कोई दिक्कत नहीं आने वाली। आगे ये लास्ट देखो, this is very very tricky question, ये कंपाउंड इंटरेस्ट के चैप्टर्स में भी डाला गया बहुत बार। देखो, एक गांव की जनसंख्या 9000 है, वार्षिक जन्म दर 13.7% है, वार्षिक मृत्यु दर 3.7% है। तो 3 साल बाद गांव की जनसंख्या बताओ। मतलब ये रहा गांव की करंट POPULATION 9000 है, हर साल 13.7% लोग पैदा हुए और 3.7% लोग मर गए, तो अल्टीमेटली एक साल में तो 10% ही वृद्धि हुई ना। है भाई, अरे 13.7 लोग जन्म लिया, 3.7 मर गया, तो अल्टीमेटली गांव की POPULATION हर साल 10% ही बढ़ रही है। 10% गांव की POPULATION बढ़ रही है, तो 10 10 10 का सक्सेसिव 3 साल में कितनी बढ़ जाएगी? 33.1%। स्टैंडर्ड डाटा याद करो, तो 9000 को 33.1% बढ़ाओगे तो 3 साल बाद कितनी हो जाएगी? 133.1%। तो unit digit will be the 9। Clear है? आप बोलोगे जी सर ये दोनों ऑप्शन नहीं है, और 9 का मल्टीपल आएगा, 9 का मल्टीपल ये नहीं है, यानी कि यही बचा दोस्त, हाँ, ये 9 का मल्टीपल है, 9 का मल्टीपल मैच कर जाता तो हम फिर अब 11 का देख लेंगे यहाँ पे। बात समझ में आई? ठीक है भाई, तो ये POPULATION के सारे टाइप हैं। अब आप देखोगे कि यहाँ पे क्वेश्चन के सेम क्वेश्चन लिया मैंने, लेकिन अलग मेथोडोलॉजी इसमें लगाई है, क्योंकि सवाल के डाटा पे डिपेंड करेगा कि आप उसको किस तरीके से करेंगे। सवाल के साथ साथ आपको ऑप्शंस पे भी एक आंख जरूर रखनी है, ठीक है। चलिए।